दोस्तों, काफ़ी सारे सवाल आ रहे थे सब्सक्राइबर्स और व्यूअर्स की तरफ से कैनन कैमरास को लेके, एंड स्पेशली वो पूछना चाह रहे थे वीडियो कैपेबिलिटीज़ के बारे में कि अगर हमें इस साल नया कैमरा लेना है स्पेशली फॉर वीडियोज़, तो कैनन के अंदर कौन से ऐसे कैमराज हैं जो हम कंसीडर कर सकते हैं 2024 में। तो यहाँ पर मैंने तीन कैमरा निकाले हैं आपके लिए और इन तीन कैमरा की आज हम बात करेंगे वीडियो features के बारे में, ताकि आपको वीडियो कैपेबिलिटीज़ का एक थोड़ा सा आइडिया आ जाएगा अगर आप ज़्यादातर वीडियो शूट करते हैं और फोटोग्राफी कम करते हैं। अब वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मैंने जो वीडियो का जो बेस्ट कैमरा अभी तक मैंने कैनन में देखा है वो था कैनन आर फाइव सी, लेकिन मैंने उसे कंसीडर नहीं किया इस वीडियो के अंदर क्योंकि वो एक कम्प्लीटली डेडिकेटेड वीडियो कैमरा है जो जो सिर्फ videography ही करते हैं उनके लिए, तो उसको मैंने अभी कंसीडर नहीं किया है क्योंकि जो हमारे ज़्यादातर सब्सक्राइबर्स हैं they are hybrid shooters, but उनको कन्फ्यूजन था कि अगर हम एक कैमरा ले रहे हैं फोटोग्राफी के लिए <clears throat> बट हमारा videography का काम ज़्यादा है बट हमें फोटोग्राफी भी करनी है, तो कौन से कैमराज जो है हमारे लिए ठीक रहेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन कैटेगरीज में रखा है, एक हायर में और बाकी के जो दो है एक mid budget में और एक थोड़े low budget के अंदर। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों जो मुझे सबसे अच्छा लगा अभी तक जो कैनन का कैमरा स्पेशली वीडियो कैपेबिलिटीज़ के लिए, वो आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में है Canon R six Mark two. अब ये जो कैमरा है दोस्तों, मैं इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो ये एक फुल फ्रेम कैमरा बॉडी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। तो आप देख पा रहे हैं फुल फ्रेम है, तो आपको लो लाइट के अंदर बोके बैकग्राउंड को ब्लर करना है वगैरह वगैरह, तो इसमें आप आसानी से कर पाएंगे। ना अगर हम बात करें इसकी वीडियो कैपेबिलिटीज़ की, तो यहाँ पर आप Canon R six Mark two में शूट कर पाएंगे four K thirty P, four K sixty P, internally four two two ten bit के साथ आप इस पर कर पाएंगे। एंड सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको कोई सेंसर के अंदर क्रॉपिंग, नो सेंसर क्रॉप के साथ आपको मिल रहा है। अगर आप देखेंगे इसका जो प्रीवियस मॉडल था कैनन आर सिक्स, तो वहाँ पर थोड़ी सी क्रॉपिंग होती थी, बट यहाँ पर कोई आपको क्रॉपिंग नहीं है अप टू फोर के सिक्सटी पी। और यहाँ पर बात करें तो कोई किसी भी तरह की रिकॉर्डिंग लिमिट भी जो है इसके अंदर नहीं है, यानी कि अनलिमिटेड रिकॉर्डिंग का फीचर आपको मिल रहा है। उसके अलावा दोस्तों बात करें अगर हम ओवर हीटिंग की, तो अभी तक इसमें कोई ओवर हीटिंग का इशू नहीं आया। जैसे कि कैनन आर सिक्स जब शुरू में आया था तो वहाँ पर ओवर हीटिंग के इशूज़ थे, तो वो इशूज़ भी इस कैमरा के अंदर बिल्कुल भी नहीं है। और उसके अलावा दोस्तों बात करें अगर रोलिंग शटर की, तो जब मैं इसका रिव्यू कर रहा था तो रोलिंग शटर इसमें काफ़ी लेस है। एक चीज़ मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी when it comes to video capabilities की, इसके अंदर आप जो है प्रोरेज रॉ जो है वो आप कैप्चर कर सकते हो अप टू सिक्स के यूजिंग जो सेंसर का पूरा विड्थ के साथ में। और अगर आप सुपर थर्टी फाइव क्रोप पे शूट करोगे तो वहाँ पे थ्री पॉइंट सेवन के रॉ आप इस पे कैप्चर कर सकते हो। तो ये इस कैमरा को काफ़ी खास बनाते हैं सारे features. उसके अलावा एट द सेम टाइम यहाँ पर आप जो है full high definition full high definition में जो है प्रॉक्सी फाइल्स भी जो है एट द सेम टाइम आप इसके अंदर रिकॉर्ड कर सकते हो। सो ओवरऑल अगर आपका videography का काम ज़्यादा है, एक थोड़ा सा प्रो लेवल के आप features देख रहे हैं, आपको वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी चाहिए, प्री वेडिंग शूट करते हैं, वेडिंग फिल्म्स बनाते हैं आप, या आप म्यूज़िक व्यूज़िक वीडियो वगैरह यूज़ करते हैं, या यूट्यूब का कंटेंट वगैरह बना रहे हैं जहाँ पर आपको एक प्रीमियम क्वालिटी आप ढूंढ रहे हैं, तो I think R six Mark two एक बहुत ही अच्छा कैमरा रहेगा। ज़रूरत इस बात की कि इसके साथ आप अच्छे लेंस खरीदिए तो आपको शार्पनेस अच्छी मिलेगी, लो लाइट कैपेबिलिटीज़ इसकी काफ़ी अच्छी, I S O range इसमें बहुत अच्छा मिल रहा है दोस्तों। सो ओवरऑल Photography का कैमरा तो है ही अच्छा ये, बट अगर आपको videography का काम भी ज़्यादा है so this will be the perfect option for you. तो इससे जुड़े कोई भी सवाल हैं तो आप मुझे पूछ सकते हैं नीचे कमेंट करके, मैं आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगा। और इसका मैंने पूरा एक रिव्यू किया है जहाँ पे मैंने फोटोज़ के, वीडियोज़ के samples with all the features बताए हैं, तो उसका जो यहाँ पर आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं उसका लिंक भी मैं नीचे लगा दूंगा, तो वो वीडियो भी आप देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं एक और कमाल के कैनन के कैमरा की, जिसकी वीडियो कैपेबिलिटीज़ मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी, और स्पेशली इसलिए कि अगर आपका budget Canon R six Mark two का खरीदने का नहीं है तो लगभग सत्तर हज़ार रुपये के कम कॉस्ट में आपको लगभग सारे वो features मिल रहे हैं जो कैनन आपको आर सिक्स मार्क टू में मिलते हैं। तो यहाँ आप देख पा रहे हो मेरे हाथ में भी कैनन आर एट की बॉडी है, ये भी एक फुल फ्रेम कैमरा है फ्रेंड्स, और यहाँ पर आप देख पा रहे हो फुल फ्रेम सेंसर आपको मिल रहा है, तो लो लाइट बोके वगैरह आपको सब अच्छा ही मिलने वाला है इसके अंदर। ना सबसे अच्छी बात जो है मुझे इसके अंदर लगी कि अगर आप को इसमें फोर के सिक्सटी पी पे शूट करना है तो वो आसानी से आप फोर के सिक्सटी पी पे इसमें शूट कर पाओगे विदाउट क्रोपिंग। तो ये मेरे ख्याल से चीपेस्ट कैमरा है इस कैटेगरी के अंदर, सबसे सस्ता मेरे ख्याल से ये कैमरा आता है जो कि आपको फोर के सिक्सटी पी दे रहा है विदाउट एनी क्रोपिंग। अगर आपको सी लॉग थ्री पे शूट करना है तो वो ऑप्शन भी आपको मिल रहा है, वहाँ पर आप four two two ten bit जो है आप इस पर शूट कर पाओगे। सो टेन बिट का लॉग फाइल आपको इसमें मिल रहा है। सो इन केस अगर आपको एक प्रोफेशनल लेवल पे काम करना है जहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी कलर ग्रेडिंग करनी है, हाईलाइट्स एंड शेडोज़ को रिकवर करना है लॉग फाइल में, तो यहाँ पर आपको वो ऑप्शन अच्छे से मिल रहा है। अपार्ट फ्रॉम that अगर आप एक वीडियो कंटेंट क्रिएटर हैं, व्लॉगिंग करते हैं, तो यहाँ पर आपको देखिए इस तरह से टिल्ट स्क्रीन जो है इसके अंदर मिल जाता है, वेरी एंगल स्क्रीन है, तो आप आसानी से जो है व्लॉगिंग वगैरह आप कर पाएंगे। ऑटो फोकसिंग features इसके मुझे काफ़ी अच्छे लगे, काफ़ी अच्छे खासे इसके अंदर I think more than one thousand जो है आपको फेस डिटेक्शन पॉइंट्स मिल रहे हैं। तो ऑटो फोकसिंग कैपेबिलिटीज़ इसकी बहुत ही अच्छी है दोस्तों। अब कुछ चीज़ें जो मुझे इसमें ठीक नहीं लगी वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। I didn't like the battery life, तो मैं इसको जब मैं रिव्यू कर रहा था तो बैटरी लाइफ मुझे उतनी इंप्रेसिव नहीं लगी, तो वो थोड़ा सा एक कॉम्प्रोमाइज़ है। उसके साथ में एक छोटा सा कॉम्प्रोमाइज़ है जो इसका ई वी एफ है वो भी इसका उतना इंप्रेसिव नहीं है if you compare with Canon R six Mark two. But ये दो चीज़ को आप सोचिए, लेकिन प्राइस में भी आपको सत्तर एक हज़ार का फ़र्क आ रहा है and you are getting absolutely great video features. तो अगर आपको एक अच्छा वीडियो कैमरा ढूंढ रहे हैं बजट के अंदर फुल फ्रेम कैमरा, तो Canon R eight is for you. Apart from all the qualities, एक चीज़ मुझे इसमें काफ़ी अच्छी लगी, कैनन आर एट जो है वो फुल जो है सेंसर का रेजोल्यूशन ऑफ सिक्स के यूज़ करता है और आपको प्रोड्यूस करके देता है over sampled ultra high definition four K image, तो वो मुझे इसमें काफ़ी अच्छा लगा। So almost if you compare with Canon R six mark two अगर हम इसको कंपेयर करें इसके साथ में तो लगभग जो है ये एक बिग ब्रदर और स्मॉल ब्रदर की तरह है, बट प्राइस में काफ़ी फ़र्क आ जाता है। तो अगर आप एक बजट के अंदर एक अच्छा वीडियो कैमरा ढूंढ रहे हैं वीडियो कैपेबिलिटीज़ वाला, तो कैनन में आई थिंक आर एट आपको एक बार ज़रूर ट्राई करना चाहिए। मैंने इसका पूरा एक रिव्यू किया है, उसका भी जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, तो वहाँ मैंने इसकी फ़ोटोज़ की इमेज क्वालिटी टेस्ट की है, मैंने इसके वीडियो फुटेज को टेस्ट करके दिखाया है। बाकी इसके और भी features है, वो सारी चीज़ें मैंने उसमें डिटेल में बताई है। बट चूंकि आज का वीडियो वीडियो कैपेबिलिटीज़ के बारे में है तो ये बताना मेरा फ़र्ज़ था कि आ, क्या चीज़ मुझे इसमें अच्छी लगी और क्या चीज़ मुझे इसमें ठीक नहीं लगी। बट ओवरऑल एक it's a great video camera. Last but not the least, अगर आप एक बिल्कुल एंट्री लेवल एक अच्छा वीडियो कैमरा ढूंढ रहे हैं कैनन में, जहाँ पे आपको वीडियो क्वालिटी काफ़ी अच्छी चाहिए, तो I will recommend this Canon R fifty. अब कैनन आर फिफ्टी एक क्रॉप सेंसर कैमरा है, I think sixty nine, sixty eight to seventy thousand में आपको ये मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छा है कैमरा बिगनर्स के लिए। अगर आपने डिजिटल क्रिएशन का काम शुरू करा है तो आप देख पा रहे हो कि बहुत ही छोटी बॉडी के साथ है, बहुत ही एकदम आप देख पा रहे हो एकदम पॉकेट फ्रेंडली कैमरा लग रहा है मुझे। वेरी एंगल स्क्रीन है, ब्लॉगिंग ब्लॉगर्स के लिए आप आसानी से इसमें कर पाएंगे। बात करें अगर हम इसकी वीडियो कैपेबिलिटीज़ की, तो यहाँ पर आप इसमें ultra high definition four K at thirty F P S पे आप इसमें शूट कर पाएंगे। तो ये चीज़ मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी। And look at the size, it's very small and compact, तो ये काफ़ी अच्छा लगा। बात करें अगर इसकी स्ट्रेंथ की in terms of video capabilities, तो यहाँ पर आप वर्टिकल एस्पेक्ट uh, आपको इसमें मार्कर्स मिल रहा है। तो अगर आप इंस्टाग्राम की रील्स बनाते हैं, आजकल जो नाइन बाई सिक्सटीन वाला वो चल रहा है वर्टिकल फॉर्मेट, तो आसानी से इसके अंदर वो आप जज कर पाएंगे कि आपकी रील कैसी बन रही है। तो उसके लिए काफ़ी ये कैमरा अच्छा रहेगा। एक चीज़ जिसने मुझे काफ़ी इंप्रेस किया जब मैं इसकी वीडियो टेस्टिंग कर रहा था, वो है दोस्तों इसमें आपको मिल रहा है dual pixel CMOS auto focus two system, जो कि आपके सब्जेक्ट को बहुत ही अच्छे से ट्रैक करता है when it comes to videography. तो अगर आप एक ऐसा कैमरा ढूंढ रहे हैं जहाँ पे आपको सोलो शूट भी करना है, खुद को रिकॉर्ड करना है, तो इसकी ऑटो फोकसिंग जो है वो मुझे खास तौर पे काफ़ी अच्छी लगी। अब बात करें अगर इसकी वीकनेस की, तो यहाँ पर आपको एक सिंगल कार्ड स्लॉट मिलता है, जो कि आ, मुझे इतना इंप्रेसिव नहीं लगा, यानी कि थोड़ी लिमिटेशंस आ जाती हैं। दूसरी जो मुझे इसमें वीकनेस नजर आई वो है कि इसके अंदर जो है हेडफोन जैक नहीं है, तो ये इसमें थोड़ा काफ़ी बड़ा ड्रॉबैक है। मगर इसके बगैर आपका काम चल सकता है। तो ये एक मैं कहना चाहूँगा बिगनर लेवल पे काफ़ी अच्छा कैमरा है, ना केवल videography के लिए बल्कि इसमें आप अच्छी खासी फोटोग्राफी भी कर सकते हैं। अब इसकी भी मैंने पूरी एक रिव्यू वीडियो बनाया है, उसका भी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, तो वहाँ पर आप जाके इसका पूरा आप रिव्यू देख पाएंगे, सारी टेस्ट फुटेज देख पाएंगे, टेस्ट सैम्पल इमेजेस देख पाएंगे वगैरह वगैरह, वो सब मैंने वहाँ पर अच्छे से बताया है। तो ये तीन जो कैमरा है मुझे इसलिए अच्छे लगे कि अगर आप एक हाइब्रिड शूटर है बट आपका वीडियो का काम ज़्यादा है, फ़ोटोज़ का काम थोड़ा कम है, तो ये तीन कैमरा आप कंसीडर कर सकते हैं। बट अगर आपको एक कैनन में ही जाना है और आपको एक videography के लिए ही कैमरा चाहिए जहाँ पे आपका video is the main concern, तो फिर वहाँ पर आप जो है कैनन का आर फाइव जो सी है वो कैमरा भी आप ज़रूर कंसीडर करिएगा। वो काफ़ी अच्छा कैमरा है और वो डेडिकेटेड टू फिल्म मेकिंग है, वीडियो कंटेंट के लिए ही है। आर फाइव की मैंने बात इसलिए नहीं की क्योंकि आर फाइव जो है, हालांकि उसमें आपको एट के वगैरह वगैरह सारी चीज़ें मिल रही हैं, four K one twenty F P S सब कुछ मिल रहा है उसके अंदर, बट 45 मेगापिक्सल का कैमरा है, that is the perfect hybrid camera, but the budget है वो एक बिल्कुल एक अलग लेवल पे चला जाता है। तो अगर उतना पैसा खर्च करना है और आपको वीडियो कंटेंट ही बनाना है तो I think Canon R five C लेंगे, वो ज़्यादा बेटर रहेगा, वहाँ पर आपको पूरा कंट्रोल अच्छा मिलेगा। अब इससे जुड़े कोई भी सवाल है, क्योंकि ये वीडियो को लेके ही मैंने आज बात की है, तो आप नीचे कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और यहाँ इस वक्त मैं जो खड़ा हूँ अभी मुंबई के मीरा भाईंदर रोड के स्टोर में हूँ कैनन के, तो इनका जो लिंक है वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में लगा दिया है, तो वहाँ पर आप उनके इंस्टाग्राम पे जाके वहाँ पे आप कॉल वॉल कर सकते हैं अगर आपको प्राइसिंग के बारे में मालूमात करनी है, फीचर्स के बारे में, तो I think they will assist you, they will tell you all the features and E M I schemes हैं, वो सब आपको डिटेल में बता देंगे। आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.